हाई प्रेंट्स आज हम रपास एक एसी एडरा 14 टन का है अज हम उसको रिव्यू करेंगे चलते हैं देखते हैं गाड़ी का क्या हुआ है यह एसी 14 टन का है हैईसी कंपनि का इसे तो वह सवे pan आता है कि इस्ञे diffident से एक है夏 TED के इसाफ का इसाफर आकशे़ में वह प्रेक नहीं आ रहा है यह देखिए अंदर में इस सफॉ बर नड ग्राए और पुछ होईल सा लग रहा है इस हैड़ उस्जाबन संदिखेंगे चार टायर देखा है उससे दो टायर का हम दिखा रहे हैं दीसाल hoping ये वाल टायर है देखिए इस टैर में भी चेक करेंगिए गया देखिए इस मेंसे Flint इसे हमारा हाट में आ रहा है ओए वैल उस साइड जो रहता है जो जो नहीं रहता है उसके अंदर और उसमें और रहता है और यह हमरा पास जुगाड है इसको खूलने का एक राड से और एक छोटा सा राड में और एक पाइप डालके चख खोल रही है आप लोगों भी ऐसा कर सकते हैं यह जुगड बहुत जी है और बहुत आच्छा है और बहुत लाइट वेट भी है क्योंकि यह उत्रा भारी नहीं है कि जो कि इसको पकड़ सके एक आजमी भी कर सकते है इसको देखिए कितना अच्छा से हो रहा है झाल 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 हमेशा इसी ध्यान में रखना है पूरा नट को नहीं खुलना है उससे पहले जग लगाना है और जग लगाने का बाद जाके नोट को खुलना है नहीं तो बेट खुल नहीं खुलेगा और यह अगर खुल जाता है तो भी बैचन्स टायर रग खुल जाएगा और यह जो है आपका नीचे आ जाएगा तकि बहुत उस टेम बहुत फिर परिशन हो जाएंगे अप लोगो गन्सकाद लोगता है तो परिशन से जाएगा तो भी कर्शान लगता है मतलब उसको उठाणे में दिकत लगता है यहीजिली पर हो जाता है और यही जी भी उड़ जाता है और यहीली भी डाउन हो जाता है अब कर दो कि अब लोगों ने इसको पूरा नहीं खोले थे अलका सा खोले थे नहीं के लिए बाद में खुल पनल लगा के खोल दे रहे हैं पूरा का फूरा खोलने के बाद यह वह स्टाडनाट में थोड़ा राका जाता है तो इसको उसको उस टाइम से हलका सा रखते थे पूरा नहीं कुला जाता है इसको यह अप लोगों ने कभी ट्राय मारे गए रहे तो इसको पूरा नहीं कुलेंगे जग जैसे उठ जाएगा थोड़ा बहुत तब जाके यह इसको पूरा खुलना है तो यह इसमें से और कुछ दिकत नहीं देता है यह इसको पूरा बहुता है झाल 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 यह वहला टायर में अंदर में रिम का अंदर देखिए वह लगा हुआ है वह जो टायर उदर खड़ाए वह देखिए पूरा खाली-खाली है तो उस पूरा सुखा है उसमें उएल नहीं है कि वह लहने कारण यह है कि उसका विल सिलेंडर से ओएल निकल रहा है उसलिए क्योंकि हमें पता है यहां पे और और कहीं से नहीं आता है कि अंदर से ओएल यहां पे आता है और यह हाइट्र का ड्रॉम है हाइट्र के हर गड़ी में यह ड्रॉम लगता है जिसे ब्रेक आता है यह ड्रॉम लगता है ब्रेक्सो को से रखने के लिए यह इजिले निकल जाता है जो जिसमें थोड़ा रस्ट लगता है वह नहीं निकलता है अगर जिसमें रास्ट नहीं रहता है ड़स्ट बगेर हुआ इजले निकल जाता है। पूरा ओहल लगा हुआ है उसमें Alle tra Tereseész अभी कभी पानी ऊसका अंदर चला जाता है तो जुरह मेम पकड़ता है। उसलिए के कमें आप लोगों और पानी पानी अगर घृता है।' कर राइअ कर दो ओई हाईगा है कर राइट घुटा रेख चे कर दो बखिस अजर अजर इनका जुटा है कि अग्रम को लेका हमेशा सब्धानी चे खोलिए कि ड्रम हमेशा हाथ पेर में बहुत सारा मिश्ट्री लोग को मैंने देखा हूं लोगों का हाथ कट गया है इसी का उंगली दब गया है कि ड्रम ऐसा चेज यह उसको खोलने का जो तरीका नहीं पता है तो मत खोली है हम जिसे खोले हैं जिस ड्रम को उस टाइब का ड्रम कोल सकते हैं इजी लिग निकल जाएगा और यह ड्रम देखिए इसको थोड़ा बहुत अगर यह घराब होता है तो इसको पॉलिस थोड़ा शार लेट पे सर लेजिए नहीं तो इसमें अगर आपका वास प् है और उसका उपर में जो प्लेट है वह ड्रस्ट गार्ड रहता है और यह दिखिए दोनों साइट में साइट हुआ है और यह जो स्प्रिंग का उपर भी उल आता तो बहुत जल्दी डस्ट उसमें आ जाता है जंक लगने लगता है तो अब हमेशा एक चीज़ आद रखेंगे ब्रेक कोईल कहीं पर भी खुला भी मत रखिए और ब्रेक कोईल कहीं पर भी लेक अगर होता है तो तूरंद उसको ठीकर है नहीं तो आपका गाड़ी में ब्रेक कभी भी नहीं आएगा यह पीछे में जो तीन नट दिख रहा है एक ब्रेक पाइप लग रहा है और वह दोनों दोनों साइट पे दो नट उसको खोलना पड़ेगा उसको खोलने से यह हुल शिलेंडर निकल जाएगा देखिए यह हमारा फैनली हुल शिलेंडर निकल गया ह आरिए ओपर में देखिए बाला यह पूरा कंपूरा दिखिए निकल गया है और यह दिखे अच्छा से पूरा थे पूरा डौर ड़ार सब्सप़ करना पड़ेगा सब आपको साप करने के लिएक है यह बला जो है यह उसका डस्ट काड है और यह विल सिलिंडर जो नीचे सिलिंडर टैप कर दिख रहा है यह सिलिंडर है और यह दोनों सैड में दो पीन रहता है वो सिलिंडर पीन इसको बोला देता है वो सिलिंडर पीन बहुत कम खराप होता है वो भी ठीक हो जाता है नहीं तो निया भी मिल जाता है बजर में ऐसे दुकंदर का पास चला जाएंगे तो वो मिल जाएंगे देखे सिलिंडर से और अटमेटिक कर रहा है यह दोनों साइड से कहीं ना कहीं तो कुछ फॉल्ट है उसलिए तो निकल रहा है यह तो ऐसे नहीं निकलता है यह कि यह को अधानी से खूलना पड़ता है क्योंकि अगर यह कि ठीक डेता है दो इसी को दुबारा हमें लगाना पड़ता है अगर यह आपको लगाने का इंटरसन नहीं रहता है कोई बात नहीं इसको घूंघ तो आपको ऑनेले प्रोब्लम करेगा और ट्रू यह स्क्रूडरी पर जड़रत रहता है इसको ख Stress को इसको फड़ा दबाना पड़ताय नहीं डब आइंगे तो यह नहीं कुलेगा क्योंकि ये बहुत तैट अगर यहां पर लुहाते देगा तो इस टेल स्टिल का तो भी ब्रेकल लग के खतम हो जाएगा खराब हो जाएगा बहुत जल्दी जिके इसको पहले दबाना पड़ता है जिसे दबाएंगे इसे लग को खोल देना है बस इजिली यह निकल जाएगा फिर आपको इसको निकल सकते हैं नहीं दबा के अगर नहीं दबाने से खोलेंगे तो यह नहीं खोलेगा उसका लग यह यह अलूम्नियूम का रहता है यह हर सेथे यहां से अगर भी खडब होता है तो भी करता है नहीं नहीं निकल लिख help कि अंदर वाला भी थोड़ा बहुत खराप भी शिले ओल यहां पर आजाता है तो निया भी डाल सकते हैं कोई बात नहीं ठीक करेंगे तो कम खर्चे में हो जाएंगा अगर डालेंगे तो यह जद्धा खर्चा नहीं ओंदर ही आजाता है पूरा को पूरा कच्गा है इतना कच्गा नहीं रहने चाहिए घरिये मटनियों का तो मोटने रहता है और ऋ एथाकम करेंगे thoroughません नहीं-देगाने हाल भी सब्सक्रस फोड़ेंगे तो कभी चोड़ेंगे नेरि उतल यह तो यह है अशिक हो गजाता थी ऑनदर नहीं चाता है जा पता है दिए जो स्प्रिंग का वारे में बोल रहा था किसका अंदर बीच को खोल के कर सकता है उसका वास थोड़ा सा बेसिक नोलज अगर रहता है तो यह को लेगा इसके लिए कोई मिस्तिर का भी ज़रुत नहीं रहता है इधर जो अपरेटर था हम इसको इसी दिन सिखा रहे दें इसको पूरा हमारे यह वीडियो बनने का मक्सद यह है कि हर हुआई मैं गाड़ी कुछ खरब होता है तो यह ठाजिक अपने आप कर सकता है जैसे चैंद के यह वीडियो का मकसद हुआ है है और कुछ नहीं यह इसको पूरा डॉस्ट है इसको पूरा का पूरा साप करना पड़ेगा पूरा का पूरा अगर आपको डीजल कि रोसे नहीं है तो भी इसको पानी में भी साप कर सकते हैं पानी में साप करने का ठीक है लेकिन पानी में साप करने का बाद इसको देखते हैं पूरा सुखा एक द मतलब जददा नहीं था इसलिए इसको पानी में सब करूग करने का बात थोड़ा बहुत भी आप कर लोसां टेजल सब करेंगे इसको परना ज़रू जैसे खोलते हैं ऐसा ही लगता है उल्टा उल्टा नहीं लगता है और यह स्प्रिंग में तो उल्टा कुछ नहीं रहता है जैसे खोलते हैं ऐसा ही लगता है क्योंकि यह दोनों मुटी दोनों साइट का समान रहता है और इसमें एक ब्रेक का हमेंसा ब्रेक करने से वह स्टिलींडर में नोजल रहता है जो आड़ जस्टिंग करते हैं उसका एक नोजल रहता है उसको भी खूल के आप साफ करना पढ़ेगा वह सिलींडर प्रहिए उस तो हमने दिखा रहे थे टीन नट तीन नट का पर एक पीन है जो कि नो नमबर का तांग लगता है नहीं पाना लगता है यह सैज फाना में इसको खुलने का ओभी ड्राइं अधक पुलेगा अचिक रहेता है रिंग नहींकर, भी झी guides, कुछ नहीं पकड़ता है उदर कोई भी पाना नहीं लगता है इसलिए हमेशा हो नौ नॉबर रिंग में उसको ट्रेक करने से ठीक रहता है करें यहां को पूरा खीक हो गया अब इसको किट हमको लगाना है पूरा साफ कि इस मेंने वाला सब वे इसबह सार का सब गया गाएगा दोप نہیں धेखे हां बाला पिस्टर अगरा फाबका ठीक है तो लождения है ऐसलिए दो साल बाद साल का इए मेसीन को खुला जारा है तीन जिल्का बाद 2-2.30 सल रहो इसको इस लिए पूरा का पूरा नयाल गा रहा है कि ये साहित आज आजाता है उसका पिश्टन तुरा ठीक है घु? अगर पूरा नहों आपने लगाने को चाहते हैं तो लगा सकते हैं कोई बाध ये वितल आप कि देखिए इसमें यह रबर वाला कीट जो चार आइटम रबर वाला रहता है इसके अंदर वो केट रहता है केट भए 500-500 का अंदर इसके कीट दोनों चार रबर सेट इसके आजाता है रबर की वाला की जोग locking राफ लिटेश है जाएते कोई महगाई नहीं है कि मैं ने चुटा वाला रबर शीलिंडर का अंदर रहता है पर पड़ा वाला रबरे उसका गाड है रबर इसका थोड़ा लेने का टाइम इसका थोड़ा दियां से इसका जो नंबर है और देखके आपको लेना है शीलिंडर थोड़ा बहुत चोटा बड़ा ही आ जाता है तो इसमें दो ग्रीज प्रैकेट आता है आपको ग्रिस दे के और वह पे दे के और स्टा पर देख़ें इसको लगाना पड़ेगा अगर यह ऐस तो अपने पास कि और वह प्रिस दे के इसमें डाल सेथे कि आप यह लोगों को सब को पते हो और कि मेरा हिंदी थोड़ा ठीक नहीं है तो कि में अणिछव से हूँ इसलिए मेरा हिंदी थोड़ा बहुत अच्छा ठीक नहीं है। फिर भी मैंने कोशिश कर रहा हूं जितना जल्दी हो सके हिंदी में सुधर लाने के लिए। दिखिए हर चीज हर अदमी सोचता है कि मतलब कुछ करने से पहले सोच लेता है कि मेरे से नहीं होगा ये नहीं होगा ओ नहीं होगा लेकिन मैं ऐसा नहीं सोचता हूं पहले ट्राइकर लेता हूं पहले देखते हैं क्या होता है अगर तूटता है तो कोई बात नहीं नहीं तोसले में प्लीज हो नहीं हो सनार तो ऑपनी नहीं ऊपता है सिसको छोड़ देता हम में भ Kerry समय वाला की यह से आख करेंस कोई और नहां इसको ठीक कर सकता है सर्फ एक lock plus होना ज़ुरी है और एक 8 नमबर वाला ring नो नमबर वाला 8 नो रिंग पाना ज़ुरी रहता है ये नहीं होगा तो ये खूलेगा नहीं ठीक से और ये नहीं खूलेगा तो ये whole cylinder भी नहीं खूलेगा देखे हमने finally इसको फीट कर दिया है फीट करने कवथ इसको टेस्ट करने का जोड़त रहता है दिखे ये अंदर एकदम आराम से जाना चाहिए जहीली और जिस्से हमस्ट कांद लेगे छोड़े के तो यह बाहर भी उतना ज़िफ मिज़ी जिस तरफ खोले थे इसको उस टाइब का इसको अगर फिट कर देंगे तो यह हो जाएगा कोई प्रॉब्लम नहीं यह चलेगा क्योंकि इसको हमने टेस्ट आपका समने कर लिये हैं तेस्ट देखेंगे इसको फिट करने का बाद अगर यह पिस्टन अंदर जाता है तो बहार नहीं निकलता है तो इसको मत लगाए फिर इसका अंदर यह विल्चिलिंडर का ड्रम जो है और खराब है अगर अंदर डालने का बाद यह बहार निकलता है तो ठीक है अधिकर उस दिन रात हो गया इसको फिटिंग करते करते तो इसलिए रात वीडियो बनना पॉस्टिबल नहीं रहा इसलिए रात को इस टायर डालने का बाद इसको दिखा रहे हैं यह ब्रेक कर सकते हैं जितना आपका यह जो होल दिख रहा है इस ब्रेक देखता है ब्रेक अड़्जस्टिंग थोड़ा बहुत यह भी कोई रखट साइन्स का काम नहीं है इसको अड़्जस्टिंग करना तो यह पहले से भी बोला हूं अगर कोई चाहता है तो कर लेगा नहीं चाहता है तो नहीं कर पाएगा थैंक यू बाए बाए